नमस्कार, मैं चंद्रकांत श्रीवास्तव, आप देख रहे हैं स्वतंत्र न्यूज़ झारखंड। हम देखेंगे दिन भर की तमाम छोटी बड़ी खबरें। आइए देखते हैं सबसे पहले आज की हेडलाइन।
भाई साहब, ये तो पुल बहुत पहले बनना चाहिए, क्योंकि ये पथ जो है सीधा जिला को जोड़ता है।
बाबूलाल जी आश्वासन दे के गए थे कि बहुत जल्दी इस पे मतलब काम लगेगा और काम लगेगा, लेकिन पता नहीं किसी का मरने का इंतज़ार कर रहा मतलब।
ये तो दुर्दशा कही जा सकती है, इससे बड़ा दुर्दशा और कुछ भी नहीं कहा जा सकती है। जब कोई एक आध दो आदमी मर जाएगा तो प्रशासन की नींद खुलेगी।
हम लोग जहाँ उचित माध्यम है सब जगह पे जाके आग्रह किए, परंतु किसी ने सुना नहीं।
पर साल से भी बोल रहे हैं, पर साल भी धंस गया था।
बाबूलाल जी के अनुशंसा से इसका एस्टीमेट बना, एस्टीमेट बन के पता नहीं वो एस्टीमेट कहाँ लापता हो गया, अभी तक कार्य प्रारंभ नहीं हुआ। रोज पदाधिकारी आश्वासन देते हैं आज प्रारंभ होगा, कल प्रारंभ होगा। अब पदाधिकारी बिल्कुल गज नींद में सोए हुए हैं।
नमस्कार, मैं चंद्रकांत श्रीवास्तव और आप देख रहे हैं स्वतंत्र न्यूज़ झारखंड। आज हम हैं गिरिडीह जिला के राजधनवार के राजा नदी में। राजा नदी यानी आप समझ सकते हैं कि राजा का जो शब्द है कितनी कीमती है। और यहाँ पे इसी महीने के आखिरी तारीख को छठ घाट इसी नदी में सजने वाली है और यहाँ पे लाखों श्रद्धालु इस छठ मैया के दर्शन के लिए इसी नदी में पहुँचते हैं। और हम दिखाएंगे यहाँ के जो इस राजधनवार की जो इस रास्ते की जो हालात हैं, ये पूरे रेम्बा से जो राजधनवार का जो मुख्य मार्ग है, इनके हालात आप देख पा रहे होंगे। यही है वो घाट जो पूरे झारखंड में प्रचलित है, जिनके नाम से लोग रामगढ़ से लेकर के और रांची, बिहार, किसी ऐसा जगह नहीं होगा जहां से यहाँ लोग इस छठी मैया के दर्शन और पूजा अर्चना के लिए नहीं आते होंगे। और ये जो आप देख पा रहे हैं वो पुल, इसी पुल को दिखाने के लिए मैं आपको लेके चलूँगा अभी, और आप बने रहिए हमारे साथ कि इसकी स्थिति क्या है। ये जो रास्ते पे मैं खड़ा हूँ, ये रास्ता रेम्बा से राजधनवार का ये मुख्य मार्ग है और इसी रास्ते से सारे व्यापारी अपनी जीवन यापन करते हैं। और इस रास्ते की जो हाल है आप देख पा रहे होंगे, जो रास्ता ये पुल जो बना हुआ है इस रास्ते में, ये पुल की जो स्थिति है इतनी जर्जर हो चुकी है। ऐसे हालत आज नहीं, ये दो साल से इस पुल की जो हालात हैं बिल्कुल इतनी जर्जर है कि यहाँ पे बड़े गाड़ी का तो आना संभव ही नहीं है। ये जो देखिए ये पुल के इधर और इस साइड में देखिए कितनी बड़ी खंडहर हो चुका है। अगर कोई भी गाड़ी इस रास्ते से गुजरती है तो कितनी जोखिम भरा यह रास्ता है कि उनकी जीवन, उनके सपने, उनके बच्चे की दुनिया कहाँ तक सीमित सीमित रह जाएगी, ये कहना मुश्किल है। आइए हम आ, बात करेंगे आज से दो साल पहले जो ये पुल टूटने के बाद यहाँ पे माननीय विधायक श्री बाबूलाल मरांडी जी और पूर्व मुख्यमंत्री हमारे झारखंड के रह चुके हैं, वो यहाँ आ कर के खुद आश्वासन दे करके गए यहाँ के जनता को कि बहुत जल्दी इस पुल का निर्माण हम करेंगे। और आज से कुछ ही दिन बाद छठी मैया का पूजा और इसी रास्ते से यहाँ लाखों लोग आते जाते हैं और इसी रास्ते से इस जो मंदिर का निर्माण होता है या सूर्य मंदिर या फिर छठी मैया का जो घाट सजता है, इनको लोग देखते हैं। और ऐसे स्थिति में यहाँ के जो नेता है, ये धनवार विधानसभा में ये जो पुल है ये पड़ता है। आइए हम बात करेंगे जो यहाँ के जो अभी जो हमारे साथ जुड़े हुए हैं, जो सुबोध राय जी, जो यहाँ के वर्तमान जिला परिषद जी हैं, हम इनसे भी बात करेंगे कि क्या इस पुल के बारे में सरकार को कैसे आगे काम बढ़ाना चाहिए, यानी कि इनका क्या योगदान रहेगा इस पुल को बहुत जल्दी निर्माण कराने में। तो सर आप बताइए कि छठ घाट बहुत जल्दी सजने को तैयार है यहाँ छठी मैया के लिए और करोड़ों की यहाँ भीड़ होती है रात में, तो ऐसे स्थिति में ये जो पुल की जो हालात हैं, क्या ये बनना चाहिए या कैसा होना चाहिए सर?
भाई साहब, ये तो पुल बहुत पहले बनना चाहिए, क्योंकि ये पथ जो है सीधा जिला को जोड़ता है, धनवार मुख्यालय को जिला से जोड़ता है।
जी।
और मैं बता दूँ यहाँ तक कि सारे पदाधिकारियों आने का मुख्य मार्ग यही रहा करता था और अभी भी है।
अभी भी है।
लेकिन देखिएगा, रोज़ यहाँ से आने जाने वाले लोग जान जोखिम में डाल के पार हो रहे हैं, उपाय कुछ नहीं है, एकमात्र यही रास्ता है ये दर्जनों गांव का और मुख्यालय तक का। तो बहुत पहले बनना चाहिए था, परंतु ये व्यवस्था जो है, ये व्यवस्था में हम लोग जहाँ उचित माध्यम है सब जगह पे जाके आग्रह किए, परंतु किसी ने सुना नहीं, ठीक है। और हम लोग प्रयास भी किए, एक बार प्रयास किए तो बाबूलाल जी के अनुशंसा से इसका एस्टीमेट बना, एस्टीमेट बन के पता नहीं वो एस्टीमेट कहाँ लापता हो गया, अभी तक कार्य प्रारंभ नहीं हुआ। रोज़ पदाधिकारी आश्वासन देते हैं आज प्रारंभ होगा, कल प्रारंभ होगा। अब पदाधिकारी बिल्कुल गज नींद में सोए हुए हैं, कभी घटना होगा और बड़ी घटना होगा और इसका जिम्मेदार सीधा सीधी सरकार और यहाँ के पदाधिकारी होंगे। तब हम लोग ऐसे पदाधिकारियों को और ऐसे सरकार को माफ़ नहीं करेंगे। अगर किसी जाल माल किसी का भी हानि पहुंचा तो बड़ा आंदोलन होगा और उस आंदोलन के तहत यहाँ के पदाधिकारी और यहाँ के जो सरकार है इसको निश्चित रूप से बाध्य कर देंगे, मजबूर कर देंगे।
आपने देखा यहाँ पे इस जो धनवार विधानसभा क्षेत्र पड़ता है, इस विधानसभा के जो वर्तमान विधायक श्री बाबूलाल मरांडी जी हैं और वो पूर्व मुख्यमंत्री भी झारखंड के रह चुके हैं, उन्होंने खुद आश्वासन दे करके यहाँ से गए हैं कि बहुत जल्दी यहाँ का काम शुरू होगा। लेकिन यहाँ के जो पदाधिकारी जो लोग हैं, यहाँ के जो प्रशासन है, वो लोग कहीं ना कहीं उन लोगों की लापरवाही है, कहीं ना कहीं हमारे जो सरकार की लापरवाही है, जिसके कारण यहाँ पे आज जो लाखों लोग इस रास्ते से गुजरते हैं रोज़, वो अपने जान को जोखिम में डाल करके गुजरते हैं। और ऐसे स्थिति में अगर घटना होती है तो यहाँ के लोगों का कहना है कि ना मैं सरकार को माफ़ करूँगा और ना जो यहाँ के हमारे जो प्रतिनिधि हैं उन लोगों को, क्योंकि आज दो साल हो चुके हैं और इन पुल की कोई भी कार्य कार्य अभी तक चालू नहीं हुआ है। और आज से 20 दिन बाद यहाँ पे जो छठ मैया की पूजा होने वाला है और इसी छठ इसी छठ घाट में जो यहाँ पे राजा नदी के नाम से जाना जाता है और यहाँ पे लाखों की भीड़ होती है और ऐसे स्थिति में इस पुल की जिस रास्ते से लोग जाएंगे इस हाल है। सोचिए कि हमारे सरकार कितने भ्रष्ट है और हमारे यहाँ के लोग जो इतनी कोशिश कर रहे हैं, कई बार धरना प्रदर्शन किए लेकिन उनके बातों के कोई जवाब नहीं है। लोग अपनी इलेक्शन में खड़ा होते हैं, अपनी चुनाव जीतने के बाद कहाँ होते हैं उनकी दर्शन तक पब्लिक को नहीं होता है कि अपनी परेशानियों को सुना सके और अपनी परेशानियों को बता सके। आपका शुभ नाम क्या हुआ?
कमलेश नाम हुआ मेरा।
कमलेश, आपका हमारे चैनल में स्वागत है। आप ये बताइए कि जो पुल की जो ऐसी जर्जर स्थिति हो चुकी है, ये लगभग कितने दिनों से है और ये यहाँ की जो सरकार, जो यहाँ की विधानसभा में जो विधायक हैं या फिर यहाँ के जो नेता हैं, इस पे कितना कार्रवाई और कितना क्या किए?
ये अट्ठारह महीना से कम से कम।
अठारह महीने से।
और बाबूलाल जी आश्वासन दे के गए थे कि बहुत जल्दी इस पे मतलब काम लगेगा। और काम लगेगा लेकिन पता नहीं किसी का मरने का इंतज़ार कर रहा मतलब दो चार पाँच गोरहन के डैम के जैसा यहाँ बच्चे लोग मरे या बड़े मरे, उसके बाद ही यहाँ कुछ होगा, ये बात तो तय है।
जैसे ये बताइए आप कि यहाँ पे तीस तारीख को छठ पूजा है और ये पूरे झारखंड में एक ऐसा जगह सजता है कि यहाँ पे लाखों करोड़ों की भीड़ होती है उस रात, छठ पूजा के रात में, उन लोगों के लिए क्या ये रास्ता परेशानी नहीं होगी?
परेशानी नहीं, उस दिन भी मतलब मरने का कगार पर लोगों को छोड़ा जाएगा। जब दो चार को मरेगा उसके बाद यहाँ के नेता लोग और विधायक लोग का या तो यहाँ के जो भी हैं प्रशासन लोगों का मतलब नज़र आएगा कि हाँ अब इस पुल का काम होना चाहिए।
तो जब ये दो साल से पुल अधूरा पड़ा हुआ है तो क्या इसमें इस पुल ये क्योंकि रेम्बा और राजधनवार का ये मुख्य मार्ग है, तो क्या कभी धरना प्रदर्शन वगैरह यहाँ के जो लोकल नेता लोग हैं इन्होंने किया था?
हाँ विनय जी किए थे एक बार, लेकिन उस टाइम भी आश्वासन दे के ही छोड़ दिया गया कि बहुत जल्द।
आप बताइए सर कि जो ये रास्ता का जो हाल है, ये रास्ता कब से ऐसा, इस पे काम क्यों नहीं दिया जाए? यहाँ के नेता कहाँ है जो कि माननीय ये धनवार विधानसभा में पड़ता है और इनके जो अभी वर्तमान विधायकी हैं वो श्री बाबूलाल मरांडी जी हैं, पूर्व मुख्यमंत्री भी रह चुके हैं, तो क्या उनके जो मुख्यमंत्री रहने के बावजूद भी इस पुल इस रास्ते की ये हाल है, आखिर क्यों?
ये तो दुर्दशा कही जा सकती है, इससे बड़ा दुर्दशा और कुछ भी नहीं कहा जा सकती है। आज मेला बीच में आया तो प्रशासन एकजुट होकर के मतलब खड़ी कमान में काम की है, लेकिन एक यहाँ पे नावाडी मंडप है जो कि यहाँ से बहुत दूर दराज के लोग आते हैं। नावाडी से आते, आपका तीसरी गाँव से आते हैं, कोडरमा से आते हैं, सरिया से आते हैं, बगोदर से आते हैं। एकमात्र यही एक रास्ता रहा है। वो भी रास्ता इतना बदतर स्थिति हो गई है, इतनी बदतर स्थिति हो गई है कि जिसका अगर मतलब क्या बोले, दुर्भाग्य की बात है कि आना जाना पॉसिबल हो गया।
मैंने जान जोखिम में डाल के हमको जाना पड़ रहा है।
ऐसा जान जोखिम में किसी को भी जाना पड़ता है और आना पड़ता है।
करें क्या? विकल्प
आज ये स्थिति है कि ना कोई बड़ी गाड़ी जा सकती है, जो कि यहाँ से ये रास्ता जुड़ती है गिरिडीह, देवघर, जामताड़ा, मधुपुर, एक हर जगह की रोड जुड़ती है। लेकिन प्रशासन और आपके मेरे जो माननीय विधायक जी हैं, माननीय सांसद जी
जी बिल्कुल।
सब आश्वासन दिए लेकिन
हैं, आश्वासन दे करके माले वाले यहाँ पर बैठक भी बैठाए थे, अनशन किए कि संतावना दिए कि आठ दिन में डाइवर्सन बना दिए जाएगी, लेकिन अभी तक कोई सुनवाई नहीं हुई है। जब कोई एक आध दो आदमी मर जाएगा तो प्रशासन की नींद खुलेगी, लेकिन मरेगा तब नींद खुलेगी, वैसे नहीं खुलेगी।
आपने सुना यहाँ के यहाँ के जो लोग हैं, पहली बात तो यहाँ पे जो भ्रष्ट इंजीनियर लोग होते हैं, इन पुल का और रास्ते का निर्माण इतनी घटिया तरीका से किया जाता है ताकि वो साल भर में इस पुल की जो टूटना फूटना चालू हो जाए और मरम्मती चालू हो जाए कि उनका फिर से चार्ज बन जाए। इसी रास्ते में रेम्बा और राजधनवार के बीचों बीच में एक नावाडी मंदिर पड़ता है और इसी मंदिर में यहाँ पे सिर्फ सिर्फ नावाडी और राजधनवार से ही नहीं, गिरिडीह, बगोदर, देवघर और धनबाद से लोग इसी मंदिर में पूजा करने आते हैं। और इसी रोड का इतनी घटिया ये हालात है कि जब यहाँ पे इस रास्ते से जो गुजरते होंगे उन्हें ये पता शायद नहीं लगता होगा कि हम वापस घर पहुँचेंगे या नहीं, क्योंकि और अभी यहाँ पे जो आने वाले तीस तारीख को जो छठ पूजा का जो घाट सजाया जाएगा, जो पूरे झारखंड में एक नाम है, या पूरे झारखंड के लोग ही नहीं, बिहार से भी लोग इस छठ घाट को देखने आते हैं, बंगाल से भी लोग आते हैं।
छठ पूजा में करोड़ों की भीड़ होती है, करोड़ों की भीड़ होती है।
और इस रास्ते की जो हाल है, इस घाट को देखने के लिए करोड़ों की जो भीड़ होती है, बताइए कि ऐसे स्थिति में यहाँ की सरकार कहाँ है, यहाँ के प्रशासन कहाँ है? पूरे प्रशासन रोड में रोड में जो लोग गाड़ी चलाने वाले हैं तो उनसे चार्ज लिया करते हैं। और आज इस रोड की जो स्थिति है, इनका कौन देखेंगे? हमारी सरकार कहाँ है या फिर हमारे यहाँ के प्रशासन कहाँ है? और जिनके क्षेत्र पड़ता है, जिनका विधायकी या क्षेत्र पड़ता है, जिनका विधानसभा पड़ता है, वो हमारे विधायक आज कहाँ है जो पंद्रह दिन से पंद्रह से बीस दिन के बाद हमारे इस राजधनवार घाट सजने वाला है और यहाँ पे करोड़ों की भीड़ होने वाली है। अगर इसी रोड में आवागमन के साथ किसी एक जो हमारे भक्त हैं उनके साथ कोई हादसा होता है, इसका जवाब कौन लेंगे? हमारे प्रशासन देंगे या हमारे यहाँ के विधायक देंगे या हमारे बैठे सरकार देंगे? क्या इस मैटर में सरकार को पहल करनी चाहिए या नहीं? अभी भी अगर काम चालू करते हैं तो अभी भी वक्त लगेगा, लेकिन ऐसे स्थिति में यहाँ का जो जनता कई बार रोड प्रदर्शन कर चुके हैं, यहाँ पे कई बार यहाँ के जो लोग हैं धरना प्रदर्शन किए, कई बार लोगों को आवेदन दिए, और जबकि यहाँ के जो विधायक, वर्तमान विधायक श्री बाबूलाल जी हैं, वो यहाँ करके खुद उन्होंने आश्वासन दिया, लेकिन फिर भी इस पुल की काम अभी तक चालू नहीं हुई है। चालू है? आपको अभी मैंने कहा, और अभी देखिए इसी रास्ते से यहाँ 200 सवारी लेकर के इसी रास्ते से ये बस जा रही है। हम आइए बात करते हैं इस बस के जो चालक हैं इनको आ, तो ड्राइवर साहब, आप इस रास्ते से गुजर रहे हैं, इस रास्ते की हालत इतनी बदतर है, आपको आपको क्या ऐसा लगता है कि हमारा जीवन यहाँ से निकलेगा तो सही रहेगा?
बहुत डर के चलना पड़ता है ना। नहीं नहीं वैसा वही हम लोग कभी से बोल रहे हैं और ऐसा कर दिया कि इतना धीरे से निकलना पड़ता है और सवारी भी चार को गाड़ी दे दे रहे हैं कि गाड़ी ऐसा गाड़ी ले जा रहे हैं।
तो यहाँ के जो सरकार को आप क्या कहना चाहेंगे कि इस पुल के बारे में अभी तक निर्माण नहीं किया, दो साल हो चुका।
पर साल से भी बोल रहे हैं सर, पर साल से भी बोल रहे हैं, पर साल भी धंस गया था, इन साल भी और तो जो बाकी था वो भी धंस गया। धीरे धीरे से गाड़ी पार करना पड़ता है यहाँ।
तो आपने देखा, अब देखिए इस बस में पूरी सवारी भरे हुए हैं और इसी रास्ते से जाते, जिस रास्ते की इतनी हालत ख़राब है कि इन्हें ये पता नहीं होता कि रास्ते से सही सलामत हम निकल पाएंगे या नहीं। ऐसी स्थिति है यहाँ के हमारे जो प्रतिनिधि हैं, यहाँ के जो लोग हैं। तो बने रहिए हमारे साथ।